Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Technical Mantosh Dey में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग बात करने वाले हैं कि Uidai ने एक नई ऐप्स को launch Kiya है। अब आप इस ऐप्स के जरिए अपने आधार के सारे कामों को आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि आपका अगर आधार डाउनलोड करना है तो आप इस ऐप से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको अगर अपना वर्चुअल आईडी को जनरेट करना है तो आपको आसानी से इस ऐप्स की सहायता से कर सकते हैं। उसके बाद आप पेमेंट हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपका चेक इनरोलमेंट या आप आधार में अपडेट करवाए हैं तो उसका स्टेटस को इसमें चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना रिट्रीव ईआईडी या आधार नंबर, अगर आपका आधार नंबर को आप अगर जानना चाहते हैं, दोबारा से मंगवाना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अपने आधार को वेरीफाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे अपने आधार को वेरीफाई कर सकते हैं। वेरीफाई मोबाइल या ईमेल आईडी को भी वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद आधार को लॉक अनलॉक, तो यहाँ पे इस ऐप्स के जरिए आप आधार के सभी कामों को आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कौन से ऐप्स को आपको यूज करना है, कौन से एप्लीकेशन पे जाना है, इसकी सारी जानकारी इस वीडियो में कंप्लीट बताया गया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा वॉच करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। और फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम लोग मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर लेने के बाद आपको सर्च बार में यहाँ पे टाइप कर देना है उमंग ऐप। तो यहाँ पे आपको उमंग ऐप लिख लेने के बाद आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का एप्लीकेशन देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। तो मेरा यहाँ पे पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, तो इसको चलिए हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं उमंग ऐप्स को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है रजिस्टर एंड लॉगिन। तो इसको आपको टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे पहले आपको इस एप्लीकेशन को रजिस्टर करना होता है। उमंग ऐप्स में किस तरह से रजिस्टर किया जाता है इसका वीडियो मैंने पहले से ही बना रखा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में क्लिक करके रजिस्ट्रेशन किस तरह से किया जाता है इसको आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एप्लीकेशन को रजिस्ट्रेशन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है लॉगिंग हेयर। आपको ये लॉगिंग हेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन ओपन हो जाता है, जहाँ पे आपका मोबाइल नंबर और एम पिन। तो यहाँ पे आपने जो मोबाइल नंबर को फिल किया उसको फिल करना और उसके बाद आपने जो एम पिन को सेट किया था वो एम पिन को यहाँ पे फिल कर देना और उसके बाद लॉगिंग पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे फिल कर लेते हैं।
आप देख सकते हैं जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करते हैं आपका जो उमंग ऐप्स में है वो आप लॉगिन कर जाइएगा। तो अब आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है ऑल सर्विसेज। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पे ऑल सर्विसेज वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं यहाँ पे उमंग ऐप्स में जितने सारे सर्विसेज हैं सारे सर्विस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आबिजा, आभा, यहाँ पे बहुत सारे जितने सारे सर्विस हैं सारे सर्विस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहे हैं। तो यहाँ पे अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जो ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है सर्च का, ये सर्च वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं यहाँ पे आपको टाइप करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे अब आपको टाइप कर देना है आधार। यहाँ पे आप जैसे ही आधार लिखते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है माई आधार। तो अब आपको करना क्या है, ये माई आधार वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो Uidai का माई आधार है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपका जो जनरल सर्विस है जैसे कि ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री दिख रहा है, lock and unlock biometric, download Aadhaar, offline e KYC, उसके बाद जनरल जनरेट वर्चुअल आईडी, आप यहाँ से अपना वर्चुअल आईडी को जनरेट कर सकते हैं, आपका पेमेंट हिस्ट्री को भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद check enrolment and update status, उसके बाद retrieve E I D, Aadhaar number, verify Aadhaar, उसके बाद वेरीफाई मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। उसी तरह यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका आधार को लॉक अनलॉक कर सकते हैं। उसके बाद check Aadhaar PVC card order status, अगर आपने पीवीसी कार्ड ऑर्डर किया है तो उसका आप यहाँ पे स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद फाइल ए कंप्लेंट और उसके बाद चेक कंप्लेंट स्टेटस। तो यहाँ पे आपको आधार Uidai में जितने सारे ऑप्शन है सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए गए हैं। आप इस ऐप्स के जरिए सारे ऑप्शन को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको डाउनलोड आधार को चेक करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ से आप अपने आधार को भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो गया है। यहाँ पे अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपका जो आधार नंबर है वो आधार नंबर को फिल कर देना और उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड को फिल कर देना और उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे आधार नंबर को फिल कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आधार नंबर और कैप्चा कोड को फिल कर दिया है। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी ऐप पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपका जो Aadhaar link registered mobile number है उस मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी चला जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ दिख रहा है ओटीपी जनरेशन सक्सेसफुल। तो चलिए हम लोग यहाँ पे ओटीपी को फिल कर लेते हैं और उसके बाद लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करते हैं। मैंने यहाँ पे ओटीपी को फिल कर दिया। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा और प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने के बाद आपका जो आधार है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रहा है। यहाँ पे प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने के बाद आपके सामने यहाँ पे जो आपका आधार का डिटेल्स है पूरा डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे अब आपको करना क्या है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है डाउनलोड। तो अब आपको यहाँ पे करना क्या है, ये डाउनलोड वाले ऑप्शन पे टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं आपका जो आधार है डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो आधार का जो ओपन करने का जो पासवर्ड होता है वो पासवर्ड आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। तो आप सभी को पता है कि आधार का पासवर्ड क्या होता है, आपके जो नाम के पहले चार बड़े अक्षर और उसके बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ का ईयर है वो ईयर यहाँ पे आपको डालना होता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे डाल लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना जो पासवर्ड है उसको फिल कर लिया। अब आपको करना क्या है, ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपका जो आधार है वो डाउनलोड हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आप इस ऐप्स के जरिए अपने आधार कार्ड को आसानी से डाउनलोड कर लिए हैं। तो इसी तरह यहाँ पे आपको बहुत सारे जो ऑप्शन है इस ऑप्शन को भी आप आसानी से यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया और आप भी इस ऐप्स को इंस्टॉल करके आधार के सारे कामों को घर बैठे आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए फ्रेंड्स thank you.